जोहार, मैं आनंद कुमार और आप देख रहे हैं Jan-Man Ki Baat. दोस्तों, देश में इंडिया ब्लॉक के तीन प्रमुख दल हैं। ये दल हैं कांग्रेस, आम आदमी पार्टी और झारखंड मुक्ति मोर्चा। संयोगवश कहें या दुर्योगवश, आम आदमी पार्टी और झारखंड मुक्ति मोर्चा के सबसे बड़े नेता, इनके सुप्रीमो, इनके कर्ता धर्ता आज जेल में हैं। दिल्ली वाले केजरीवाल तो गिरफ्तारी के बाद भी मुख्यमंत्री बने हुए हैं, जबकि हमारे हेमंत जी गिरफ्तारी से थोड़ा पहले पूर्व मुख्यमंत्री हो गए। दोनों आज जेल में हैं। Hemant Soren पर जमीन घोटाले का आरोप है और केजरीवाल पर शराब नीति में घोटाला करने का आरोप है। कांग्रेस के भी top most leaders Sonia Gandhi और राहुल गांधी पर मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप है। इनसे भी ईडी की पूछताछ हो चुकी है। और ये तीनों ही दल आजकल लोकतंत्र और संविधान की हत्या की दुहाई दे रहे हैं, देश में तानाशाही का रोना रो रहे हैं। लेकिन झारखंड राज्य में जहां इन तीन दलों में से दो दल, झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस, सरकार में हैं, वहां वे खुद ही वही काम कर रहे हैं जिसके लिए वे केंद्र सरकार, भारतीय जनता पार्टी और मोदी को तानाशाह और लोकतंत्र संविधान का हत्यारा बता देते हैं। दोस्तों, ताज़ा खबर यह है कि Jharkhand Congress के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स, जो पहले twitter हुआ करता था, उसको सस्पेंड कर दिया गया है और यह कार्रवाई कंपनी की ओर से हुई है। देश के गृह मंत्री Amit Shah का edited video शेयर करने के मामले में यह कार्रवाई की गई है और इस मामले में Delhi Police ने Jharkhand Congress के प्रदेश अध्यक्ष Rajesh Thakur को notice भी भेजा है। उन्हें दिल्ली के IFSO office special cell में सशरीर उपस्थित होने को कहा गया है। इस पर Rajesh Thakur ने क्या कहा है, ये वीडियो में देख लेते हैं।
अब ये समझ से परे है कि वो मुझे क्यों किया गया है। मैं समझता हूं ये एनार्की है और जिसको जो मन में आ रहा है वो कर रहा है। अगर कोई कंप्लेंट है तो पहले देखना चाहिए कि मेरे twitter हैंडल पे वो चीजें हैं कि नहीं है, और उसमें मांगा गया है कि लैपटॉप चाहिए और बाकी सारी चीजें चाहिए। जब चुनाव का माहौल है और चुनाव में हमारी व्यस्तता को समझा जा सकता है, और इस तरह से बिना जांच पड़ताल किए notice दे करके तुरंत से बुला लेना, हम समझते हैं, अ, ये ठीक नहीं है। और हमने कानूनी, अ, जो हमारे सलाहकार हैं उनसे राय मांगी है कि जो दो तारीख को उन्होंने उपस्थिति के लिए कहा है उसमें कैसे हम छूट ले सकते हैं और नई तिथि कैसे वो मुकर्रर करते हैं।
Rajesh Thakur ने कहा है कि मुझे Delhi Police की ओर से एक notice मिला है। अब यह समझ से परे है कि यह notice क्यों दिया गया है। मैं समझता हूं कि यह तानाशाही है, जिसको जो मन में आ रहा है कर रहा है। अगर कोई शिकायत है तो पहले यह देखना चाहिए कि मेरे twitter हैंडल पर वो चीज़ें हैं या नहीं। उन्होंने कहा कि Delhi Police की ओर से भेजे गए notice में कहा गया है कि लैपटॉप और दूसरी चीज़ें लेकर आएँ।
अभी चुनाव का माहौल है, इस माहौल में मेरी व्यस्तता को समझा जा सकता है। इस तरह बिना जांच पड़ताल किए notice देकर तुरंत से बुला लेना यह ठीक नहीं है, ये Rajesh Thakur का कहना है। दोस्तों, आपको याद होगा, मुख्यमंत्री जब Hemant Soren थे तो उनको ईडी ने ज़मीन घोटाला के मामले में 10-10 समन भेजे थे। आठ समन को तो उन्होंने डस्टबिन में डाल दिया, फिर पूछताछ के लिए उपलब्ध हुए, उसके बाद नवें समन पर नहीं गए और दसवें समन पर पूछताछ के लिए जब उन्होंने ईडी के अफसरों को मुख्यमंत्री आवास बुलाया, उसके बाद उनकी गिरफ्तारी हुई। समन की क्रोनोलॉजी देखिए, 9 अगस्त 1923 से लेकर 31 जनवरी 2024 तक, यानी छः महीने तक ईडी मुख्यमंत्री रहते Hemant Soren को समन भेजती रही और वे उनको डस्टबिन के हवाले करते रहे। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को भी शराब घोटाले में ईडी ने 2 नवंबर 2023 से लेकर 21 मार्च 2024 तक, यानी पाँच महीने तक 10-10 समन भेजे और केजरीवाल जी भी वही काम करते रहे जो Hemant Soren जी कर रहे थे। दोनों ही लोग इन समन को गैरकानूनी बता रहे थे, इनको चुनौतियां दे रहे थे, उन्हें राजनीति से प्रेरित बता रहे थे। 1 मई 2024 को मजदूर दिवस के दिन झारखंड की माटी का एक लड़का, राजनीति में ओबीसी समुदाय का एक उभरता हुआ युवा jayram mahto Giridih लोकसभा चुनाव के लिए नामांकन भरने पहुंचा था। निर्वाची पदाधिकारी को पर्चा देकर जैसे ही वह निकला, रांची पुलिस उसके सामने खड़ी थी। दो साल पुराने एक केस का वारंट लेकर खड़ी थी। jayram mahto दोस्तों कोई अपराधी नहीं है। चोरी, डकैती, हत्या, बलात्कार, लूट, रंगदारी, जबरन वसूली, जमीन कब्जा, कोयला तस्करी, अवैध खनन और बाकी जितने आरोप हो सकते हैं उनमें कोई भी आरोप उस पर नहीं है। वह छात्र आंदोलन की उपज है। झारखंड में झारखंडी सम्मान से रहें इसकी बात करता है, झारखंडियों को अवसर मिले इसकी बात करता है, नौकरी की बात करता है, बत्तीस के खतियान की बात करता है, विस्थापन और पलायन की बात करता है, सत्ता की आंख में आंख डालकर चुनौती देता है और सत्ता को चुनौती रास नहीं आती, चाहे वो केंद्र की मोदी की सरकार हो या चंपई सोरेन की झारखंड सरकार। न किसी को सवाल पसंद आते हैं, न चुनौतियां रास आती हैं। Jharkhand Congress के एक्स हैंडल को सस्पेंड किए जाने और Delhi Police के notice को Jharkhand Congress के प्रदेश अध्यक्ष Rajesh Thakur तानाशाही बता रहे हैं। कह रहे हैं कि जिसको जो मन में आ रहा है कर रहा है। चुनाव के माहौल की और अपनी व्यस्तता का हवाला भी दे रहे हैं। बिना जांच पड़ताल के notice देकर तुरंत बुला लिए जाने को सही नहीं बता रहे हैं। ठाकुर जी तो सिर्फ एक notice से बौखला गए हैं, तिलमिला गए हैं, जबकि वे खुद चुनाव भी नहीं लड़ रहे। लेकिन उसी झारखंड राज्य में जहां उनकी पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा के साथ सत्ता में भागीदार है, उनका ही तंत्र, उनकी ही मशीनरी jayram mahto को सीधे गिरफ्तार करने पहुंच जाती है। jayram mahto के खिलाफ मुकदमा जब रांची के जिला प्रशासन ने दर्ज कराया होगा तो कोर्ट से वारंट लेने भी पुलिस ही गई होगी। इसके बीच में भी कई औपचारिकताएं होती हैं। jayram mahto को केस दर्ज होने की सूचना होती तो वे चुनाव के पहले, आचार संहिता लगने के पहले बेल के लिए, जमानत के लिए अप्लाई कर सकते थे ताकि वारंट और गिरफ्तारी की नौबत नहीं आती। लेकिन जाहिर है कि उनको इसका मौका नहीं दिया गया क्योंकि इसकी मंशा ही नहीं थी और ऐन नामांकन के दिन उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट लेकर पुलिस निर्वाची पदाधिकारी के कार्यालय के बाहर खड़ी हो गई। तो इस पर Rajesh Thakur जी क्या कहेंगे और जेएमएम के नेता क्या बोलेंगे? कहने को तो वे कह सकते हैं कि ये तो कानूनी प्रक्रिया है, कानून अपना काम कर रहा है, लेकिन कानूनी प्रक्रियाओं की शुरुआत से लेकर फैसलों के क्रियान्वयन तक, यानी एफआईआर से लेकर ऑर्डर को इम्प्लीमेंट करने तक का सारा काम सरकार के मातहत विभाग करते हैं। ईडी हो या पुलिस, सभी इसी प्रक्रिया का हिस्सा हैं, सभी एग्जीक्यूटिव बॉडी का पार्ट हैं। अगर jayram mahto के मामले में पुलिस अपना काम कर रही है तो इंडिया ब्लॉक के नेतागण Hemant Soren और केजरीवाल की गिरफ्तारी की टाइमिंग पर सवाल कैसे उठा सकते हैं? और अगर वे Hemant Soren और केजरीवाल की गिरफ्तारी को राजनीतिक विद्वेष की कार्रवाई बता सकते हैं तो जब उनकी पुलिस आनन फानन में वारंट लेके नामांकन के समय jayram mahto को गिरफ्तार करने पहुंच जाती है तो उसको ये लोग क्या कहेंगे? क्या यह कानून का दुरुपयोग नहीं है? क्या यह लोकतंत्र की हत्या नहीं है? जब Hemant Soren और Arvind Kejriwal छः महीने तक कानूनी समन की अवहेलना कर सकते हैं तो क्या jayram mahto को अपने ऊपर दर्ज मुकदमों की सूचना लेने, जानकारी लेने और बेल हासिल करने के लिए कानूनी मदद लेने यानी लीगल हेल्प लेने का अधिकार नहीं है? इस पर सोचिएगा ज़रूर। तो दोस्तों, इंडिया ब्लॉक के नेताओं से सवाल तो हो गया, अब आते हैं एनडीए पर। कामेश्वर पासवान नाम के एक शख्स का एक पत्र सोशल मीडिया में कल से वायरल है। कामेश्वर पासवान दिशा यानी district development coordination and monitoring committee के मनोनीत सदस्य हैं, नॉमिनेटेड मेंबर हैं। इनका मनोनयन कोडरमा की सांसद अन्नपूर्णा देवी ने किया है, जो कि Giridih जिला में दिशा की चेयरपर्सन है। कामेश्वर पासवान ने यह चिट्ठी बोकारो के एसपी को लिखी है और मांग की है कि सियालजोरी थाना कांड संख्या 118/2023 के वांछित अभियुक्त jayram mahto ने दिनांक 1 मई 2024 को Giridih लोकसभा क्षेत्र से स्वतंत्र प्रत्याशी के रूप में नामांकन करने की घोषणा की है और जिला निर्वाची पदाधिकारी एवं जिला पुलिस द्वारा तत्काल jayram mahto को गिरफ्तार करके न्यायिक प्रक्रिया की स्थापना की जाए। और कामेश्वर पासवान ने इसके लिए विधि द्वारा स्थापित नियमों तथा राजनीति में अपराधीकरण पर अंकुश के लिए भारत के सर्वोच्च न्यायालय के दिशा निर्देशों का हवाला भी दिया है। अपने पत्र में कामेश्वर पासवान ने jayram mahto पर दर्ज छह मामलों का जिक्र करते हुए कहा है कि उनकी जानकारी में jayram mahto सियालजोरी थाना कांड संख्या 118/2023 में वांछित हैं और चुनाव लड़ने के कारण किसी विशेष छूट के हकदार वे नहीं हैं। अतः जैसे ही jayram mahto नामांकन दाखिल करने आएँ, उनको गिरफ्तार करके राष्ट्रहित में न्याय की स्थापना करें। हालांकि नगड़ी थाना कांड संख्या 48/2022 के जिस मामले में रांची पुलिस jayram mahto को गिरफ्तार करने आई थी, कामेश्वर पासवान ने अपनी चिट्ठी में उस मामले का जिक्र नहीं किया है। तो खैर, पासवान जी को भाजपा की सांसद महोदया ने दिशा के सदस्य के रूप में नॉमिनेट किया है और वे जिला परिषद के पूर्व उपाध्यक्ष भी रहे हैं। अपने लेटर पैड पर झारखंड सरकार का लोगो लगा हुआ पत्र उन्होंने बोकारो डीसी, डीजीपी झारखंड और इसके साथ साथ भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त और झारखंड के मुख्य निर्वाचन आयुक्त को भी भेजा है। तो अब ये महाशय यानी कामेश्वर पासवान झारखंड सरकार का आधिकारिक लोगो अपने लेटर पैड पर इस्तेमाल करने के अधिकारी हैं, हकदार हैं इसके, या पात्र हैं या नहीं हैं, ये मैं नहीं जानता। लेकिन बहुत बार ऐसा देखा है कि लोग धौंस जमाने के लिए भी या अपना पावर, अपनी हैसियत बढ़ा चढ़ा कर दिखाने के लिए भी ऐसी हरकतें करते हैं, यानी सरकारी लोगों का इस्तेमाल अपने लेटर पैड पर करते हैं। कामेश्वर पासवान जी के बारे में मुझे जानकारी नहीं है कि वे पैड पर सरकारी लोगों का इस्तेमाल करने के लिए अधिकृत है कि नहीं, जहां तक ज़िला परिषद के पूर्व उपाध्यक्ष होने का सवाल है और दिशा का नॉमिनेटेड मेंबर होने का सवाल है। लेकिन दोस्तों, जब मैं कामेश्वर पासवान की चिट्ठी पढ़ रहा था तो मेरे सामने बार-बार ढुल्लू महतो का चेहरा उभर कर आ रहा था। उन पर लगी धाराएं याद आ रही थीं, उनको सुनाई गई सजाओं का स्मरण हो रहा था और लंबित 19 मुकदमों की लंबी सूची दिखाई दे रही थी। और ये धाराएं, ये सजाएं और लंबित मुकदमों की ये सूची खुद भारतीय जनता पार्टी ने अखबारों में छपवाई हैं, क्योंकि ढुल्लू महतो धनबाद से बीजेपी के उम्मीदवार हैं और राजनीतिक दलों के लिए जनता को यह बताना ज़रूरी है कि आखिर उन्होंने साफ सुथरी क्लीन इमेज वाले लोगों को छोड़कर वैसे लोगों को उम्मीदवार क्यों बनाया है जिनका क्रिमिनल बैकग्राउंड है, जिनकी पृष्ठभूमि आपराधिक है।
अब यह बात अलग है कि भाजपा की वॉशिंग मशीन में वह ताकत है जिसमें धुलकर हर अंगुलीमाल डाकू बौद्ध भिक्षुक बन जाता है और हर रत्नाकर डाकू महर्षि वाल्मीकि बन जाता है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने भी आपराधिक रिकॉर्ड के साथ ढुल्लू महतो का स्वच्छता प्रमाण पत्र भी जारी किया है। और आखिर में खबर यह है कि जयराम महतो पुलिस की कस्टडी से अभी भी गायब ही हैं। कानून और पुलिस की भाषा में कहें तो फरार हैं और उनको भागने में मदद करने के आरोप में बोकारो पुलिस ताबड़तोड़ छापे मार रही है। वीडियो के रिकॉर्ड होने तक जेबीकेएसएस और जयराम समर्थक छह युवकों की गिरफ्तारी हो चुकी थी। पुलिसिया कार्रवाई अभी भी जारी है। समाचार समाप्त हुए। वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक और शेयर कीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी भी कर लीजिए। धन्यवाद। नमस्कार।